हेलो बच्चों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पढ़ाई लिखाई में। जैसा कि आपने हमारी पहली क्लासेस में जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस कराए गए हुए थे वो आप लोग ज़रूर पढ़िए, क्योंकि वो आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। और आज उसी के आगे हम लोग अपने थर्टी क्वेश्चन सीरीज़ लेकर के आए हुए हैं, जो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए पेन कॉपी लेकर के स्टार्ट हो जाइए। तो स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, महाबलीपुरम में रथ मंदिर किस पल्लव शासक के शासनकाल के दौरान बनाया गया था? तो आपके ऑप्शन हैं महेंद्र वर्मन, नरसिंह वर्मन प्रथम, परमेश्वरम वर्मन, नंदी वर्मन प्रथम। तो बताइए इन चारों में से किसके शासन के दौरान बनवाया गया था, किस शासक के शासनकाल के दौरान बनवाया गया था? तो आपका आंसर है नरसिंह वर्मन प्रथम। ठीक है, जो ये हमारे नरसिंह वर्मन प्रथम है, जो हमारा आपका ये महाबलीपुरम के रथ मंदिर को, रथ मंदिर को शोर मंदिर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? शोर मंदिर भी कहा जाता है। ये क्या है आपका? एक संरचनात्मक मंदिर है। कैसा मंदिर है? एक संरचनात्मक मंदिर है, जिसे किसे, जिसे ग्रेनाइट के, जिसे ग्रेनाइट के ब्लॉक से बनाया गया है। इस मंदिर को किससे बनाया गया है? ग्रेनाइट के ब्लॉक से बनाया गया है। और इसका निर्माण कब हुआ था? इसका निर्माण आपका आठवीं शताब्दी में हुआ था। ठीक है, और ये जो क्या है आपके, ये पल्लव शासक नरसिंह वर्मन प्रथम के द्वारा बनवाया गया था। तो चलिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन तमिल देश में उपजाऊ कृषि भूमि को किस सबसे दर्श से दर्शाया जाता है? जो आपका ये प्राचीन देश, प्राचीन तमिल देश है, उसकी उपजाऊ भूमि जो है, उपजाऊ कृषि भूमि जो है आपकी, वो किस शब्द से दर्शाया जाता है? तो आपके ऑप्शन है पल्लई, मरुदम, मुल्लई या नैदल। तो बताइए किसे दर्शाया जाता है? तो आपका आंसर है मरुदम। जो ये आपका मरुदम है, ये क्या है? कृषि के लिए, कृषि, कृषि क्षेत्र के लिए, जो आपकी ये कृषि क्षेत्र है उसके लिए प्रयुक्त किए जाने वाला क्या है आपका ये शब्द है। इसे क्या बोलते हैं हम? मरुदम बोलते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सम्राट ने श्रीलंका के उत्तरी भाग पर विजय प्राप्त कर कब्जा किया और उसका मुम्मादी चोल मंडलम नाम दिया? तो आपके ऑप्शन है राजा राम प्रथम, परानंतक प्रथम, राजेंद्र प्रथम या राजाधिराज प्रथम। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा आपका? तो इसका आंसर है आपका राजा राम प्रथम। तो जो आपके राजा राम प्रथम हैं, ये क्या है आपके चोल चोल के क्या है? चोल चोल वंश के क्या है? चोल वंश के एक पृथक सॉरी प्रसिद्ध प्रसिद्ध राजा थे ये आपके, ठीक है? जिसने क्या किया था? जिसने नौ सौ पिचासी से लेकर के 914 ईस्वी के बीच में दक्षिण भारत के चोल राज्य पर शासन किया था। कब से कब तक किया था? नौ सौ पिचासी से एक हज़ार चौदह, एक हज़ार चौदह ईस्वी के बीच में क्या किया था इन्होंने? शासन किया हुआ था। और इसने, इन्होंने क्या किया हुआ था? इसने कई कई नौ सैनिक नौ सैनिक अभियान भी चलाए हुए थे, ठीक है? और क्या है इसके परिणाम स्वरूप इसने मालाबार तट पर, मालाबार तट, मालदीव और श्रीलंका पर कब्जा कर लिया था, ठीक है? तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर तीसरी संगम साहित्यिक सभा आयोजित की गई थी? तो बताइए किस स्थान पे की गई थी हमारी तीसरी संगम साहित्यिक सभा आयोजित? तो आपके ऑप्शन है तंजावुर, कंजीपुरम, मदुरै या बांजी। तो बताइए कहाँ पे की गई थी? तो आपका आंसर है मदुरै। कहाँ पे किया गया था? मदुरै में किया गया था, ठीक है। अब इस जो आपका ये जो मदुरै है ये क्या है? तीसरा तमिल संगम को हम लोग क्या बोलते हैं? मदुरै, मदुरै में है, ठीक है। जो आपका तीसरा आपका साहित्यिक साहित्यिक संगम हुआ था, ठीक है, तो कहाँ पे हुआ था? मदुरै में हुआ था। और इसके अध्यक्ष, इसके जो अध्यक्ष थे आपके वो कौन थे? तमिल कवि नक्कीरार थे, ठीक है। कौन थे? नक्कीरार थे। और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि का सबसे पुराना साक्ष्य कहाँ मिलता है? तो जो आपका ये है भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि का सबसे पुराना साक्ष्य कहाँ मिलता है? तो आपके ऑप्शन है कोल्डिहवा, लहुरादेव में, मेहरगढ़ में या तोका में। तो बताइए कहाँ पे मिलता है? तो आपका आंसर है मेहरगढ़। कहाँ पे मिलता है ये? आपका मेहरगढ़ में मिलता है, ठीक है। सबसे पुराना साक्ष्य मिलता है, कहाँ मिलता है? सबसे पुराना साक्ष्य यहीं पर ही मिलता है आपके, कहाँ पे? मेहरगढ़ में, ठीक है। जो आपका ये भारतीय उपमहाद्वीप में जो कृषि का सबसे पहला प्रमाण आपको मेहरगढ़ में मिला हुआ था, जो कि कहाँ पे आपका पाकिस्तान के बलूचिस्तान राज्य में स्थित है। कहाँ पे है आपके? पाकिस्तान के बलूचिस्तान राज्य में स्थित है ये आपका मेहरगढ़, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित शहरों में से कौन सा शहर दुनिया के सबसे पुराने जीवित शहरों में से एक है? जीवित शहरों में एक माना जाता है, ठीक है। तो आपके ऑप्शन है मथुरा, वाराणसी, हरिद्वार, अयोध्या। तो इसमें से आपको लग रहा होगा हो सकता है चारों हो सकते हैं आपके, ठीक है, लेकिन नहीं, कोई एक सबसे पुराना शहर जो क्या है आपका जीवित शहर में से एक माना जाता है। तो आपके आंसर क्या होगा आपका? तो इसका आंसर होगा आपका वाराणसी। और ये क्या है आपका सबसे पुराना शहर पुराना शहर कहा जाता है, ठीक है आपका। तो ये क्या है आपका जो ये वाराणसी है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, जिसे हम लोग अन्य कई नामों से भी जानते हैं, किससे, काशी से भी जानते हैं, बनारस से भी जानते हैं, ठीक है। और ये क्या है आपका, ये भारत का सबसे पवित्र नदियों, सबसे पवित्र नदी, आपकी सबसे पवित्र नदी गंगा, गंगा का क्या मान्यता है, गंगा के तट पर स्थित है। कहाँ पे स्थित है? गंगा नदी के तट पर स्थित है, ठीक है, जहाँ पे आपकी पवित्र नदी गंगा बहती है, ठीक है। जो वाराणसी है वो क्या, क्या कहा जाता है उसको, उसको मंदिरों का शहर भी कहा जाता है, ठीक है। आपके वाराणसी को मंदिरों का शहर भी कहा जाता है और ये दुनिया का सबसे पुराना शहरों में से भी एक है, ठीक है। जो आपके पुराने शहर होते थे उनमें से ये एक है, ठीक है। और वाराणसी जो है, वाराणसी भारत का धार्मिक, भारत की जो धार्मिक राजधानी है, धार्मिक राजधानी के रूप में भी इसे जाना जाता है, ठीक है, धार्मिक राजधानी के रूप में जाना जाता है, ठीक है। और जो आप, आपको वैसे भी आपको पता होगा बनारस का पान तो बहुत ही फेमस है, आप लोगों ने तो खाया भी होगा बनारस का पान, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आदि मनुष्य द्वारा प्रयोग में लाया जाने वाला पहला पशु कौन सा था, ठीक है। जो हमका आदि मनुष्य मीन्स इसको आदि मानव बोलते हैं, आदि मानव ने प्रयोग में लाया, सबसे प्रयोग में पहला पशु कौन सा लाया था? आपका ऑप्शन है गाय, घोड़ा, कुत्ता, बकरी। तो आपका आंसर क्या होगा? आंसर होगा कुत्ता। और वैसे भी आज भी आप लोग देखते हो कि लोग अपने घर की सेफ्टी के लिए कुत्तों को पालते हैं, जिससे हमारे घर की सेफ्टी हो सके, चोर ना आ सके, कोई ना आ सके, ठीक है। तो ठीक है, और ज़्यादातर लोग अपने मीन्स पेट के रूप में कुत्ते को ही पालते हैं। वैसे मुझे भी कुत्ते पालना बहुत पसंद है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, हड़प्पा में अन्नागार किससे बनाए गए थे? जो आपके हड़प्पा सभ्यता थी वहाँ पे जो अन्नागार थे वो किससे बनाए गए हुए थे? तो आपके ऑप्शन है केवल ईंटों से बनाए गए थे, ईंटों और लकड़ी से बनाए गए थे, ईंटों और पत्थरों से बनाए गए थे, या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए आपका आंसर क्या होगा? तो चलिए इसका आंसर हम बताते हैं। तो ये किससे बनाए गए थे? सिर्फ ईंटों से बनाए गए थे। किससे बनाए गए थे? जो इसका अन्नागार था वो सिर्फ ईंटों से ही बनाया गया था, ठीक है। और ये क्या है, इसको अन्नागार, अन्नागार को क्या है, ये एक आपका क्या था, ये भंडार गृह का कमरा था, ठीक है। जो अन्नागार था आपका एक ये भंडार गृह का कमरा था, और जिसमें क्या रखा जाता है, जिसमें वहाँ के लोग जो उस समय के लोग थे तो उसमें वे अनाज रखते थे खाने के लिए अपने, और पशुओं के, पशुओं का भोजन भी रखते थे, ठीक है, जो, जो हमारे पशुओं को दिया जाता है। और फिर क्या है, ये केवल ईंटों से बनाया गया था।
ठीक है, और ये क्या है? महान अन्नागार आपका कहाँ पे स्थित है? आपका ये हड़प्पा में स्थित है। कहाँ पे स्थित है आपका ये? हड़प्पा में स्थित है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जुते हुए खेत से संबंधित सबसे पुराना साक्ष्य कहाँ मिलता है? तो आप बताइए कहाँ पे, किस जगह पर मीन्स आपके जुते हुए खेत मिले थे कि जहाँ पर ये साक्ष्य मिले कि यहाँ पे खेती की जाती थी। तो आपके ऑप्शन है लोथल, कालीबंगा, हड़प्पा या मस्की। तो बताइए यहाँ पे कहाँ पर जुते हुए खेतों के साक्ष्य मिले हुए हैं? बताइए इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर होगा आपका काली बंगा। कहाँ पे मिले हुए? कालीबंगा। गाली कालीबंगा में आपके जुते हुए खेतों के साक्ष्य मिले हुए हैं। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, ये जो आपका कालीबंगा है वो क्या है आपका राजस्थान के कालीबंगा में उत्खनन उत्खनन के माध्यम से जुते हुए खेतों का प्रमाण मिला था। ठीक है, जब वहाँ पे रिसर्च करी गई थी, वहाँ के खेतों में वहाँ पे रिसर्च करी गई तो वहाँ से क्या हमें प्राप्त हुआ कि यहाँ पर खेती की जाती थी, ये कृषि प्रधान भी था। ठीक है, और फिर क्या है, ये एक ऐसा स्थान भी है जहाँ पर सर्वप्रथम दर्ज किए हुए भूकंप भूकंप के प्रमाण मिलते हैं कि यहाँ पर मीन्स देखा गया था यहाँ पर प्रमाण यहाँ पे मिलते हैं कि यहाँ पे क्या हुए थे, यहाँ पर भूकंप आते थे। क्या आते थे आपके? भूकंप आते थे। ठीक है, जैसे हमारे यहाँ पर सबसे ज़्यादा भूस्मी आते हैं, तो यहाँ पर भी क्या है, यहाँ पर हमें उससे पहले हमें क्या मिले, यहाँ पर साक्ष्य मिले थे कि यहाँ पे कालीबंगा में भी आपके क्या आते थे, भूकंप आते थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत में चांदी का सबसे पुराना साक्ष्य कहाँ से प्राप्त होता है? चांदी का सबसे पुराना साक्ष्य कहाँ से प्राप्त होता है? तो आपके ऑप्शन है हड़प्पा संस्कृति से, पश्चिमी भारत की ताम्र पाषाण संस्कृति से, वैदिक ग्रंथ से या चांदी के चिन्हित सिक्कों से। तो बताइए कहाँ से हमारे पुराने साक्ष्य, पुराना साक्ष्य प्राप्त हुआ है आपका? तो आपका आंसर होगा इसका हड़प्पा संस्कृति। तो हमारे हड़प्पा हड़प्पा संस्कृति से क्या है आपके चांदी के सबसे पहले प्रमाण जो कहाँ है आपके यहीं से मिले थे। ठीक है, तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु व्यापार केंद्रों और मेसोपोटामिया के बीच व्यापार के लिए प्रवेश बंदरगाह था, कौन सा था आपका? ऑप्शन है आपके एलाम, ओमान, बहरीन, अफगानिस्तान। तो बताइए कहाँ से आपके मिले हुए थे, किसके बीच में थे ये? बीच में व्यापार के लिए प्रवेश प्रवेश बंदरगाह था, कहाँ पे था आपका? तो इसका आंसर होगा आपका बहरीन में। ठीक है, और ये क्या है आपका, एक ये द्वीपीय देश भी है, जो आपका बहरीन है ये आपका एक द्वीपीय देश भी है, जिसमें से क्या है, बहरीन आपका द्वीपों द्वीपों के चारों ओर चारों ओर केंद्रित एक छोटा सा द्वीप समूह है, ठीक है। द्वीपों के चारों ओर से केंद्रित, चारों ओर से केंद्रित आपका क्या है, एक छोटा सा द्वीप समूह है जो कतर प्रायद्वीप और सऊदी अरब के, जो कतर, कतर प्रायद्वीप और सऊदी अरब के उत्तर पूर्वी तट के बीच में स्थित है। कहाँ पे स्थित है आपका ये? कतर प्रायद्वीप और सऊदी अरब के उत्तर पूर्वी तट के बीच में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दुर्ग रहित एकमात्र सिंधु शहर कौन सा था? तो बताइए इनमें से कौन सा ऐसा था जहाँ पर दुर्ग नहीं था? दुर्ग मीन्स जो आपका विशाल गेट जिसे कहा जाता है, ठीक है, तो उस समय उसको दुर्ग बोलते थे। तो दुर्ग बताइए कहाँ पे है? नहीं था, सॉरी, एकमात्र दुर्ग शहर कौन सा था आपका? तो आपके ऑप्शन है कालीबंगा, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो या चन्हुदड़ो। तो बताइए कौन सा था आपका? तो इसका आंसर होगा आपका चन्हुदड़ो, ठीक है। तो ये क्या है आपका, ये जो आपका चन्हुदड़ो है वो सिंध में क्या है आपके मोहनजोदड़ो से, मोहनजोदड़ो से आपका एक सौ तीन, ती, एक सौ तीस किलोमीटर दक्षिण में स्थित है। कहाँ पर स्थित है आपके? जो आपका मोहनजोदड़ो से 130 किलोमीटर दक्षिण में स्थित है। ये आपका क्या है, ये आपका एक यहाँ पे क्या पाया गया है, यहाँ पे आपका एक टीला पाया हुआ है, ठीक है, टीला पाया गया है हमें। और ये क्या है, उन्नीस सौ इकतीस से, उन्नीस सौ इकतीस में, इन 1931 में इसकी खोज किसने की थी? इसकी खोज, इस टीले की खोज किसने की हुई थी? एन जी, एन जी मंजूमदार ने की थी। किससे की, किसने की थी? एन जी मंजुम, मंजुमदार ने की हुई थी, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यहाँ पे क्या है, ये आपका ये क्या है, दुर्ग रहित एकमात्र सिंधु शहर है आपका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या हड़प्पा समाज और वैदिक समाज में समान था? तो बताइए ऐसी क्या चीज़ थी जो हड़प्पा संस्कृति में भी और वैदिक समाज में भी दोनों में सिम-, सिमिलर थी आपकी, ठीक है। तो आपका है ऑप्शन है आपके महिला देवियाँ, शहरी केंद्र, लौह उपकरण या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इनमें से कौन सी चीज़ थी तो सामान्य थी? तो आपका आंसर होगा महिला देवियाँ, ठीक है। तो जो आपकी क्या थी, हड़प्पा और वैदिक दोनों में ही आपकी क्या थी, इसमें देवियों की पूजा की जाती थी। और देवी क्या होती है आपकी महिला होती हैं वो, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्राचीन काल में चेनाब नदी किस नाम से जानी जाती थी? जो आपकी चेनाब नदी थी उसको किसी अन्य नाम से भी हम लोग जानते थे, तो अन्य नाम क्या था आपका? तो ऑप्शन है आपके परुष्णी, सतुदी, हिमाद्री या असिक्री। तो बताइए क्या था इसका नाम? दूसरा नाम क्या था आपका चेनाब नदी का? तो इसका आंसर होगा आपका अस्रिकी, ठीक है। तो ये आपकी चेनाब नदी है वो भारत, भारत के हिमालय प्रदेश के, हिमालय प्रदेश के लाहौर और स्पीति जिले के ऊपरी, जिले के क्या है, ऊपरी, ऊपरी हिमालय की टाडी, जो आपकी टांडी है, टांडी में चंद्रा और भागा, चंद्रा और भागा नदियों के संगम से बनती है। किसके संगम से बनती है? आपकी चंद्रा और भागा नदियों के संगम से मिलती है, ठीक है। जो ये आपका उद्गम है ये आपका यहीं से हुआ है इसका, ठीक है। और ये क्या है आपकी जो चेनाब नदी है उसकी लंबाई कितनी है? उसकी लंबाई है आपकी 960 किलोमीटर। कितनी लंबाई है आपकी इसकी? 960 किलोमीटर। और ये क्या है आपकी, ये किस जो है आपकी ये जो सिंधु नदी है, सिंधु नदी की एक सहायक नदी है ये। जो आपकी चेनाब, चेनाब नदी है वो किसकी सहायक नदी है? ये आपकी सिंधु नदी की सहायक नदी है। और जो आपकी चेमन, चेनाब नदी है ये आपकी जो जम्मू कश्मीर के जम्मू क्षेत्र से, जम्मू नद, सॉरी, जम्मू कश्मीर के जम्मू क्षेत्र से होकर पंजाब, पाकिस्तान के मैदानी इलाकों में बहती है आपकी, ठीक है। ये कहाँ कहाँ बहती है? <clears throat> आपके जम्मू, जम्मू कश्मीर के जम्मू, जम्मू क्षेत्र से होकर पंजाब, पाकिस्तान के मैदानी, कहाँ पर मैदानी क्षेत्रों में ये बहती है आपकी, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन सा हड़प्पा शहर कलाकारों और कारीगरों का शहर माना गया है? तो आपका ऑप्शन है मोहनजोदड़ो, चन्हूदड़ो, हड़प्पा, लोथल। तो बताइए इनमें से कौन सा है आपका वो शहर? तो इसका आंसर होगा आपका चन्हूदड़ो, ठीक है। जो आपका ये चन्हूदड़ो है वो सिंध के मोहनजोदड़ो से 130 किलोमीटर दक्षिण पर स्थित है, ठीक है। ये आपको हम पहले ही बता चुके हैं ऊपर क्वेश्चन में। और ये क्या है, ये <coughs> सॉरी, यहाँ पर विभिन्न प्रकार की मूर्तियाँ, विभिन्न प्रकार की मूर्तियाँ, मोहरें, खिलौने, अस्थि उपकरण के कारखानों के प्रमाण मिलते हैं, ठीक है। कहाँ मिलते हैं? चन्हूदड़ो में। किसके किसके मिलते हैं आपके? मूर्तियों के, मोहरों के, खिलौनों के, अस्थियों के उपकरणों के, के क्या क्या मिलते हैं आपके? कारखाने मिलते हैं, ठीक है। कारखानों का यहाँ पर प्रमाण मिलता है। तो इसलिए इससे पता चलता है कि यहाँ पे क्या था, यहाँ पे बहुत सारे आपके क्या थे, कारीगर थे, कारीगर थे। और वो क्या यहाँ पर बस्तियों में, यहाँ की बस्तियों में वो रहते थे, ठीक है। और ये क्या था आपका एक औद्योगिक शहर भी था, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, निम्नलिखित धातुओं में से कौन सा धातु सिंधु घाटी के सिंधु घाटी के लोगों द्वारा ज्ञात नहीं था। तो सब बताइए तो बताइए कौन सी ऐसी धातु थी जो सिंधु घाटी के लोगों को ज्ञात नहीं थी, उसकी उस, उनको जानकारी नहीं थी कि उससे वो क्या थे, बिल्कुल अज्ञान थे। और हाँ, हमारे क्वेश्चंस को इनको आप नोट जरूर करिएगा, नोट डाउन इसलिए करिएगा कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो क्या होगा कि ये आपको क्या होगा, रिवीजन करने में आपको बहुत ही हेल्प होगी, ठीक है। और हमारी जो प्रीवियस की क्लासेस, हमारी जो पहले की क्लासेस भी हैं उनको भी आप ज़रूर लीजिए। और हाँ, हमारे, हमारे, अ, हमारे चैनल में, हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में आप लोग आप जाइएगा, वहाँ पे करंट अफेयर की भी क्लासेस चलाई जा रही हैं। और आज के टाइम में क्या है, हमारे करंट अफेयर जो होता है, करंट अफेयर तो बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है, ठीक है, क्योंकि आज अब तो पेपर जो होता है वो ज़्यादातर उसमें क्वेश्चन करंट अफेयर्स के भी आते हैं, आपके मैथ, रीजनिंग और इंग्लिश और जीएस के तो क्वेश्चन आते आते हैं, बट उसके साथ साथ करंट अफेयर के भी क्वेश्चन आते हैं। तो आप करंट अफेयर की भी क्लास ज़रूर लीजिएगा। और हमारी मैथ और रीजनिंग की क्लास तो हमारे सर ले ही रहे हैं, तो आप वो भी लीजिएगा, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है और बहुत ही वो अच्छे से समझाते हैं, जो आपको बहुत अच्छे से ट्रिकी मेथड से समझाते हैं, जो आपको ज़्यादा उसमें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप हमारी प्लेलिस्ट में जाइए हमारे चैनल की और उसमें अपनी क्लासेस आप लेते रहिए, ठीक है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिए और हमारे वीडियोस को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करिए, ठीक है। तो चलिए अपने क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। तो हमारा क्या है, निम्नलिखित में कौन सी ऐसी धातु है जो सिंधु घाटी के लोगों को ज्ञात नहीं थी? तो आपके ऑप्शन है टीन, सीसा, लोहा या तांबा। तो बताइए कौन सी धातु थी जिसका ज्ञान जो ज्ञात नहीं थी उनको, तो वो कौन सी थी? लोहा, ठीक है। आपको लग रहा होगा लोहा, लोहा तो हो सकता है, बट नहीं, उस समय कौन सी जो सिंधु घाटी थी उनके लोगों को किस धातु का ज्ञान नहीं था, उनको लोहे का ज्ञात नहीं था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और हाँ, जो हड़प्पा संस्कृति थी वो कैसी थी? वो कांस्य युग थी। कौन सी थी? कांस्य युग से थी, ठीक है। और ये यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपके तांबे की खेतड़ी, यहाँ पे आपके, यहाँ पे आपको क्या मिला है सिंधु घाटी में आपको किसकी, तांबे की खेतड़ी, तांबे के कारखानों से प्राप्त किया गया है। जो आपकी तांबे की खेतड़ी है वो कहाँ से, तांबे के कारखानों से प्राप्त किया गया है। और जो आपका टीन है, वो टीन होता है आपका, जो टीन है आपका, जो टीन है ये, ये आपका अफगानिस्तान से लाया गया था। कहाँ से लाया गया था आपका ये? अफगानिस्तान से लाया गया था। और हड़प्पा संस्कृति में लोग, लोग क्या थे, लोहे का उपयोग नहीं करते थे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी के लोगों और वैदिक आर्यों के बीच समान नहीं था? ठीक है, तो क्या चीज़ थी जो समान नहीं थी? तो आपका ऑप्शन है मांस खाना, मवेशी पालना, सूती कपड़े का प्रयोग करना या मात्र देवी की पूजा करना। तो बताइए क्या चीज़ था जो इन लोगों में समान नहीं थी? तो आपका आंसर होगा मातृ देवी की पूजा करना, ठीक है। यहाँ के लोग क्या थे, यहाँ के लोग मांस भी खाते थे। इन लोगों में जो समानता क्या थी, मांस खाना, मवेशी पालना भी, मवेशी भी पालते थे ये लोग, ठीक है। और क्या सूती कपड़े का प्रयोग करना। तो यहाँ पे क्या था, ये चीज़ चीज़ें समान थी, बट क्या नहीं था, जो ये आपका मातृ देवी की जो पूजा यहाँ पे क्या थी, वो समान नहीं थी, ठीक है। यहाँ पे क्या है आपका ये हड़प्पा में कई महिलाएँ जो थी आपकी क्या थी, हड़प्पा की जो हड़प्पा संस्कृति जो जो कई महिलाएँ, महिलाओं महिलाओं का क्या आपके भ्रूण भ्रूण से भ्रूण से पौधे उगते हुए मूर्तियाँ मिली हुई हैं, ठीक है, मूर्तियाँ मिली हुई हैं। तो ये क्या है इसका आपका, ये आपका पृथ्वी देवी पृथ्वी देवी को दर्शाती हैं। यहाँ पे जो है आपके वो क्या है आपके जो महिलाओं के महिलाओं की मूर्तियाँ मिली हैं, कैसी मूर्तियाँ मिली हैं, उनके भ्रूण से पौधा निकल रहा है, ठीक है। और भी क्या है, और जो वैदिक ग्रंथ है, वैदिक ग्रंथों में क्या है, मातृ देवी का कोई महत्व नहीं है, ठीक है। जो आपका ये वैदिक है इसमें क्या है, मातृ देवी का कोई भी महत्व नहीं है। तो यही क्या है, यही इन दोनों में समान नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा छोटा हड़प्पा कहा जाता था? तो बताइए किसको कहा जाता था, मोहनजोदड़ो को, लोथल को, कालीबंगा को या रंगपुर को? तो बताइए किसे छोटा छोटा हड़प्पा कहा जाता था? तो इसका आंसर होगा आपका, तो बताइए क्या होगा आपका, तो इसका आंसर है आपका लोथल। क्या है, लोथल। जो ये है लोथल है आपका, इसकी खुदाई का, किसकी खुदाई की गई थी, इसकी खुदाई किसने की थी, आर राव ने की थी। किसने की थी, आर राव ने की थी। और कब की थी, उन्नीस सौ तिरपन में की थी। और ये क्या है आपका, ये गुजरात में स्थित, जो आपका लोथल है वो आपका गोला गुजरात में स्थित है, ठीक है। और इसे इसे मिनी मिनी हड़प्पा भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसे, मिनी हड़प्पा कहा जाता है। पहला मानव निर्मित, पहला मानव निर्मित बंदरगाह और एक डॉकयार्ड, और क्या क्या यहाँ पे है, बीड मेकर फैक्ट्री, चावल की भूसी, आग की परतें, शतरंज खेलना, फारस की मोहरें, संयुक्त समाधान, ठीक है। और क्या है आपका, क्या है, इन सभी के क्या मिलते हैं यहाँ से, प्रमाण मिलते हैं यहाँ से। क्या मिलते हैं यहाँ से, प्रमाण इसी स्थान से आपके क्या होते हैं, इसी स्थान से यहाँ से आपको प्राप्त होते हैं। क्या क्या प्राप्त होते हैं यहाँ से आपको, यहाँ से क्या क्या मिलता है आपको, यहाँ से मानव निर्मित बंदरगाह, एक डॉकयार्ड, वीड मेकर फैक्ट्री, चावल की भूसी, आग की परतें, शतरंज खेलना, फारस की मोहरें, संयुक्त शवाधान के साक्ष्य कहाँ से हमारे, यहीं से ही प्राप्त होते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वैदिक समाज में आचरण सहित, वैदिक समाज, वैदिक समाज में आचरण संहिता का वर्णीकरण, सॉरी, का वर्णन किसके, किसमें किया गया था? जो आपका वैदिक समाज के आचरण संहिता का वर्णन किसमें किया गया था? पुराणों में, वेदों में, ब्राह्मण में या स्मृति में? तो बताइए किसमें किया गया था?
तो आपका आंसर होगा स्मृति में। किसमें किया गया था आपका? स्मृति में किया गया था, ठीक है। जो आपका वैदिक साहित्य है मुख्यतः दो प्रकार की, इसमें दो प्रकार का है। वैदिक साहित्य जो है आपका वो मुख्यतः दो प्रकार का है, पहला आपका श्रुति और दूसरा स्मृति, ठीक है। और जो वेद है, वेदों में श्रुति को, सॉरी वेदों को श्रुति कहा जाता है। क्या कहा जाता है? श्रुति कहा जाता है। और ये क्या है? ये एक क्या है? सर्वोच्च प्राधिकार है आपका, ठीक है। और अन्य ग्रंथ जो है आपका, अन्य ग्रंथ को क्या कहा जाता है? अन्य ग्रंथ को आपको स्मृति कहा जाता है इसमें, ठीक है। दो मुख्य प्रकार के थे आपके साहित्य, एक श्रुति और स्मृति, ठीक है। और ये क्या है आपका? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। और इन क्वेश्चन को नोट डाउन जरूर करिएगा और ठीक है, और हमारे चैनल को लाइक कीजिए और कमेंट्स भी कीजिएगा। आपको क्लास कैसी लगी ये भी बताइएगा। अगर आपको कहीं पे प्रॉब्लम है तो वो आप अपना ज़रूर कमेंट्स बॉक्स में अपना कमेंट करिएगा, ठीक है। अगर आपको हमारी क्लास अच्छी लगती है तो उसके लिए भी आप कमेंट्स कीजिए, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन उत्तर वैदिक काल की प्रतिष्ठित जनजातियों में से एक नहीं थी? तो बताइए कौन सी नहीं थी? वैदेही, सॉरी विदेह, भरत, पंचाल या कुरु। तो बताइए कौन सी नहीं थी? तो इसका आंसर होगा भरत। जो आपका भरत है वो ऋग्वेद में वर्णित एक कबीलाई, क्या है, जिसमें कबीले होते थे, जहाँ पे कबीले होते थे उसको क्या बोलते हैं? कबीलाई जनजाति थी, ठीक है। जिसका श्रेय किसको जाता है? जिसका श्रेय भरत ऋषि, भरत ऋषि विश्वामित्र को जाता है, ठीक है। और आपके क्या है, ये सातवें मंडल में, सातवें मंडल में ऋग्वेद में दस राजाओं के युद्ध में भाग लेने के रूप में भी, रूप में, रूप में किसका वर्णन किया जाता है? भरत का वर्णन किया जाता है, ठीक है, इनका उल्लेख किया जाता है, ठीक है। तो ये आपका ये है, आपको पता चल गया, ठीक है। तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ऋग्वेद काल में राजा के पश्चात सबसे महत्वपूर्ण कार्यकर्ता था। राजा के बाद कौन ऐसा है जो बहुत ही क्या महत्वपूर्ण कार्य करता था, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सॉरी ऑप्शन है हमारे पुरोहित, सेनानी, कानूनी अधिकार या कर समाहर्ता। तो बताइए कौन सा होगा हमारा, कौन था जो राजा के बाद सबसे इम्पोर्टेंट अपना क्या रखता है, अपना पद रखता है? तो इसका आंसर होगा पुरोहित, ठीक है। जो वैदिक काल में थे हम लोग राजाओं के बाद सबसे ज़्यादा किसको सम्मान देते थे? पुरोहितों को देते थे, ठीक है। और वो बहुत ही महत्वपूर्ण क्या था, कार्य करता था, ठीक है। तो जो हमारे वेद, जो हमारे पुरोहित थे वैदिक काल में पुजारी के लिए क्या थे, पुजारी के लिए आधिकारिक उपाधि है इनकी, ठीक है। जो हमारे क्या थे, जो पुजारी के रूप में, ठीक है।
और फिर क्या है आपका जो वैदिक धर्म के जो पुजारी पुजारी थे वो क्या थे आपके अनुष्ठान और बलिदान के लिए भी आधिकारिक होते थे, ठीक है। जो आप वैदिक काल के जो ये पुजारी थे वो इन चीज़ों के लिए क्या थे, आधिकारिक होते थे, ठीक है। तो और फिर क्या है आपका जो राजा के बाद सबसे महत्वपूर्ण आपका कार्य करता था वो कौन था, आपका पुरोहित था, ठीक है। ये तो हो गई आपकी वैदिक काल की बात। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वैदिक समाज में परिवार के समूह को दर्शाने के लिए प्रयोग किए जाने वाला शब्द कौन सा था? तो बताइए किससे हम लोग वैदिक काल में परिवार के समूह को दर्शाते थे, कौन से शब्द से दर्शाते थे? तो आपका ऑप्शन है गोत्र, जन, विष या ग्राम। तो किसे दर्शाया जाता था? ग्राम से, ठीक है। जो वहाँ के परिवार के समूह को हम लोग क्या बोलते थे, ग्राम बोलते थे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय दर्शन का सबसे प्राचीन विद्यालय था? तो आपका ऑप्शन है शाक्य, योग, कर्म मीमांसा या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए कौन सा था आपका प्राचीन विद्यालय? तो इसका आंसर होगा सांख्य, ठीक है। जो आपका ये सांख्य था वो हिंदू दर्शन के छः छः शाखाओं में से एक था आपका, ठीक है। और ये जो आपका हिंदू धर्म में ये किससे किससे संबंधित था? ये आपका शाक्य, ये योग योग शाखा से संबंधित था। और ये क्या है, भारतीय दर्शन के अन्य शाखाओं पर प्रभावशाली था, ठीक है। इसका प्रभाव क्या था, अन्य शाखाओं पर भी पड़ता था आपका, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्राचीन संस्कृत ग्रंथ, प्राचीन संस्कृत ग्रंथों में यवन प्रिय शब्द का वर्णन है, ये क्या दर्शाता है आपका? ऑप्शन है आपके हाथीदांत, काली मिर्च, भारतीय मलमल का एक अच्छा किस्म या नृत्य प्रदर्शन के लिए यूनानी दरबार में भेजी गई युवती। तो बताइए, जो आपका प्राचीन ग्रंथ था, प्राचीन ग्रंथ में यवन प्रिय, जो आपका ये यवन प्रिय है वो जो शब्द है वो किसके लिए किसके लिए उपयोग किया जाता था? तो आपका आंसर होगा काली मिर्च, ठीक है। वो ट्रिप का लग रहा होगा कि मतलब जैसे यवन प्रिय और काली मिर्च, इसका क्या मतलब रिलेशन है। तो यवन प्रिय जो था आपको काली मिर्च के लिए प्रयोग किया जाता था, ठीक है। और यवन प्रिय का अर्थ ही होता है आपका क्या, काली मिर्च, ठीक है। जो प्राचीन रोमन थे, जो प्राचीन रोमन साम्राज्य में सबसे प्रसिद्ध वस्तु क्या थी आपकी, यही थी, क्या थी, काली मिर्च थी, ठीक है। भारत की वस्तुओं में, भारत की वस्तुओं में इसकी बहुत, इसकी बहुत अधिक मांग थी, जो आपकी काली मिर्च की थी बहुत अधिक मांग थी। तो इसके लिए क्या था, इसके लिए जो भारत से क्या इसका बहुत अधिक निर्यात से, बहुत निर्यात से क्या आपको सोना अर्जित करता था, ठीक है। भारत इसके लिए क्या करता था, इसका निर्यात करता था और इससे क्या मिलता था, उसको सोना मिलता था, ठीक है। और वो सोना, और वैसे भी हमारे भारत को क्या कहा जाता था, हमारे भारत को, हमारे भारत देश को सोने की चिड़िया कहा जाता था, ठीक है। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, देव इंद्र किसके देवता थे? जो हमारे देव थे, देव इंद्र थे, वो किसके देवता थे? अग्नि के, वर्षा और तूफान के, अनंत काल के या वायु के? तो बताइए इंद्रदेव किसके देवता थे? तो आपका आंसर होगा वर्षा और तूफान। किसके देवता थे ये? वर्षा और तूफान के देवता थे। और वैसे भी हमारे हिंदू धर्म में इंद्र एक क्या है? वैदिक देवता है। कैसे, क्या क्या है ये? वैदिक देवता है। और वेदों में जो इंद्र है हमारे, वेदों में इंद्र क्या है? वो स्वर्ग के क्या है? स्वर्ग के राजा हैं और देवताओं के भी राजा हैं ये हमारे इंद्रदेव, ठीक है। और ये क्या है? ये बिजली, गरज, वर्षा, तूफान और नदी के प्रवाह के भी देवता हैं ये हमारे। जो इंद्र हैं वो किसके किसके हैं? बिजली के हैं, तूफान के हैं, बारिश के हैं, गरज के हैं और नदी के, नदी के बहाव के लिए, नदी के प्रवाह के लिए भी क्या है ये? इसके देवता हैं। और ऋग्वेद में इंद्र का सबसे उल्लेखनीय, उल्लेखनीय देवता कहा जाता है, ठीक है। इनका उल्लेख बहुत है इंद्रदेव का, ठीक है, क्योंकि ये हमारे क्या है? स्वर्ग के राजा हैं। शब्द, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शब्द निष्का जिसे वैदिक काल में एक आभूषण कहा जाता था, ठीक है। जो आपका ये निष्का है जिसे वैदिक काल में एक आभूषण कहा जाता, कहा जाता था, बाद में इसका प्रयोग, प्रयोग क्या निरूपित करने के लिए क्या किया, ठीक है, ठीक है, ये आभूषण था आपका, तो इस फिर बाद में इसका, इसका प्रयोग किसको निरूपित, ठीक है, किसको इंडिकेट करने के लिए किया जाता था। तो आपका ऑप्शन है शंख, कृषि कार्यान्वयन, कार्यान्वयन, अभिलेख, सिक्के। तो बताइए किसके लिए किया जाता था? तो इसका निष्का का तो आपका आंसर होगा, निष्का को क्या कहा जाता था बाद में? सिक्के। किसके लिए प्रयोग किया जाता था, किसके लिए निरूपित किया जाता था ये? सिक्कों के लिए, ठीक है। और ये क्या है आपका वैदिक काल में क्या था ये आपका? निष्का एक प्रकार का सिक्का था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सबसे प्राचीन जनजातीय सभा थी, सबसे प्राचीन जनजातीय सभा थी, तो आपके ऑप्शन है गण, वित्त, समिति या सभा। तो बताइए क्या थी आपकी जनजातीय सभा? तो आपका आंसर होगा वित्त, ठीक है। और ये जो आपका वित्त है सबसे प्राचीनतम जन जनसभाओं में एक है, ठीक है। जो वित्त है वो सबसे प्राचीन जन जनसभाओं में से, जो जन जनता की सभाएं लगती थी उसमें से क्या थी, ये एक थी, ठीक है। और ऋग्वेद में जो वित्त शब्द है वो कितनी बार आया हुआ है आपका? 122 बार आया हुआ है वैदिक काल में, ठीक है। और आपका जो वैदिक, वैदिक काल में ये सबसे महत्वपूर्ण, सबसे महत्वपूर्ण जनसभा लगती थी। जो आपकी वित्त है वो सबसे क्या है आपकी सबसे महत्वपूर्ण जनसभा लगती थी। और जो आपका वित्त है वो धर्मनिरपेक्ष और धार्मिक और सैन्य उद्देश्य के लिए एक सभा थी। किसके लिए, किस लिए थी आपकी? धर्मनिरपेक्ष, धार्मिक और सैन्य उद्देश्य। सैन्य मीन्स होता है आपका सैनिक, ठीक है। उसके लिए क्या थी आपकी एक उद्देश्य, एक उद्देश्य क्या थी? जैन सॉरी सैन उद्देश्य क्या थी आपकी? एक सभा थी, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गायत्री मंत्र किसके लिए समर्पित है? तो बताइए, आपका जो गायत्री मंत्र है ओम भूर्भुवः स्वः, आप लोग पढ़ते होंगे क्योंकि बहुत ही पवित्र मंत्र है हमारा, ठीक है। तो बताइए ये किसके लिए समर्पित है, हम किसको समर्पित करते हैं? सावित्री, सूर्य, सोम या मारुत? तो बताइए, सावित्री जो हमारी एक, एक और देवता है, इनको मीन्स बताया गया है। सूर्य मीन्स सूरज, सोम मीन्स सोम, सोम जो होता है सोम रस जिसे बोलते हैं, जो आज के समय में मीन्स लॉकडाउन का समय चल रहा है तो क्या है, हमारी अर्थव्यवस्था को सबसे ज़्यादा तो इसी ने ही बढ़ाया हुआ है कहा जाता है। वैसे देख मज, ये मजाक है ये आपका, ठीक है, सीरियस मत लीजिएगा। जो हमारा सोम है उसको क्या बोला जाता है? मदिरा, मदिरा का देवता बोला जाता है। मदिरा मीन्स आपका अल्कोहल जो होता है आपका, ठीक है। और जो मारुत है वो आपका क्या है? तूफान के देवता है। तो बताइए क्या कहा जाता है, जो हमारे गायत्री मंत्र है वो किसको समर्पित है? एक सौर देवता को, या सूरज को, या सोमदेव को, या मारुत को? बताइए किसको है? तो इसका आंसर होगा आपका सावित्री। किसको है? ये आपका सावित्री, ठीक है। जो ये आपका जो गायत्री मंत्र है जिसे हम क्या बोलते हैं, सावित्री मंत्र के रूप से भी जाना जाता है, ठीक है। और ऋग्वेद में एक उच्च उच्च प्रतिष्ठित आपका मंत्र है ये, ठीक है। और ये क्या आपका, ये जो आपके सूर्य, सूर्य देवता को क्या है आपके, ये समर्पित है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किस वेदांगों में श्रुता, ग्रह और धर्मसूत्र शामिल हैं? तो बताइए, आपके ऑप्शन हैं शिक्षा, कल्प, निरुक्त, छंद। बताइए इनमें से कौन होगा आपका आंसर, किसको समर्पित है? सॉरी, कौन सा आपका क्या है ये, किसमें शामिल है आपका? तो ये आपका किसको है? कल्प, ठीक है। निम्नलिखित में से किस, किस वेदांगों श्रुताग्रह धर्म सूत्र में शामिल है? किसमें में? आपका कल्प में। जो आपका एक कल्प है, कल्प वेदांग का एक प्रमुख ग्रंथ, प्रमुख ग्रंथ को क्या बोलते हैं? को हिंदू धर्म में क्या बोलते हैं? इस, इस, इस ग्रंथ को हिंदू धर्म में क्या आपका कल्प सूत्र से जाना जाता है, कल्प सूत्र से आपका जाना जाता है ये, ठीक है, जाना जाता है आपका, कहा जाता है, आपको कल्प सूत्र कहा जाता है, ठीक है। और क्या है आपका जो ये जो ग्रंथ है आपके, ये आ, क्या है, ग्रंथों के दायरे में आपके वैदिक अनुष्ठान, परिवार में जन्म, विवाह, मृत्यु जैसी प्रमुख जीवन की घटनाओं से भी घटनाओं से भी क्या आपके जुड़ा क्या है? आपका मार्ग है, ठीक है। जो आपका ये कल्प है ये आपका, तो ये किससे किसी जीवन की कौन कौन सी घटनाओं से है ये? जीवन की जैसे वैदिक अनुष्ठान होते हैं, या परिवार में जन्म हुआ किसी बच्चे का, या विवाह हुआ, या किसी की मृत्यु हो गई, इन घटनाओं के घटनाओं से ये जुड़ा हुआ है, ठीक है। और अनुष्ठानों के साथ साथ व्यक्तिगत आचरण, व्यक्तिगत आचरण और व्यक्ति के जीवन में उचित कर्तव्य शामिल करते हैं ये, ठीक है, ठीक है, उचित क्या है आपके कर्तव्य शामिल थे, ठीक है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, लास्ट क्वेश्चन है आपका ये, ठीक है, इस सीरीज का आपका सबसे लास्ट क्वेश्चन है ये आपका, मूल रूप से किस स्कूल को सनातन धर्म कहा जाता है? तो आपका ऑप्शन है नास्तिक स्कूल, आस्तिक स्कूल, उपयुक्त दोनों या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो बताइए, सनातन धर्म कहा जाता है किसे कहा जाता है? तो आपका आंसर होगा आस्तिक स्कूल। जो आस्तिक स्कूल है आपके, उसे क्या बोलते हैं? सनातन धर्म कहा जाता है, ठीक है। और जो भारतीय दर्शन में और हिंदू दर्शन में आमतौर पे छह रूढ़ी रूढ़िवादी क्या आपके थे, क्या थे? स्कूल थे, ठीक है। जो रूढ़िवादी स्कूल थे उनको क्या बोला जाता था? आस्तिक। और, और तीन क्या थे आपके? विशा, विशा, विशास्त्रीय, विशास्त्रीय स्कूल थे, उनको क्या बोलता था? नास्तिक बोला जाता था। क्या बोला जाता था? नास्तिक। में क्या किया था आपका? वर्गीकरण किया गया है, ठीक है। जो आस्तिक स्कूल, स्कूल थे आपके, वो वेद, वेदों को, वेदों को सर्वोच्च मानते थे। जो आपके आस्तिक स्कूल थे वहाँ पे वेदों को सबसे उच्च माना जाता था, मीन सर्वोच्च माना जाता था, ठीक है। जो आस्तिक स्कूल से मूल रूप से क्या थे वो? सनातन धर्म, सनातन धर्म थे, ठीक है। किसको क्या कहा जाता है उन्होंने? सनातन धर्म कहा जाता था, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ हमारे थर्टी क्वेश्चन की सीरीज़ ख़त्म होती है। और अब हम अपने लाइक्स, कमेंट्स और हमारे वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक भी कीजिए, कमेंट्स भी कीजिएगा। और इसके बाद हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और आज वैसे भोलेनाथ के सावन के सोमवार स्टार्ट हो गए हैं, तो भोलेनाथ आप सब भी अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें और आपकी एक सीट रिजर्व हो। इसी के साथ आपका दिन शुभ हो।